Hello students, welcome to this video. So आज के इस वीडियो पे जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो है कि आपके अपकमिंग सीए इंटर मई 2024 के एग्जाम में एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है हर एक सब्जेक्ट का। तो वीडियो को पूरा देखना, पूरा लास्ट तक देखना, बहुत अच्छे से समझ जाओगे कि आपका पेपर पैटर्न क्या रहेगा। तो चलिए इसी वीडियो को इस बात से स्टार्ट करते हैं और ध्यान से समझिएगा। तो इस पेपर पैटर्न को समझाने के लिए मैंने यहाँ पे जो आईसीआई का मॉक टेस्ट पेपर था, आईसीआई का जो मॉक टेस्ट पेपर है कौन सा, हाँ जी, मॉक टेस्ट पेपर सीरीज वन, ठीक है, मैं उसको बेस बना के चल रहा हूँ। So mock test paper series one में मैंने यहाँ पे इंटरमीडिएट ग्रुप टू का cost and management accounting subject का एमटीपी आपके सामने रखा है। तो एक बार देखते हैं कि इसमें क्या पेपर पैटर्न रखा गया और यही पेपर पैटर्न आप अपने अपकमिंग एग्जाम में भी बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो ध्यान से सुनिएगा और इसे समझिएगा। चलिए तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपका part one, okay, part one यहाँ पे केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज हैं। जैसे कि आपको पता ही है कि 30 मार्क्स के एमसीक्यूज और 70 मार्क्स का आपका डिस्क्रिप्टिव रहने वाला है। तो पार्ट वन जो रहेगा वो रहेगा आपका केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज। और केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज क्या होते हैं, आई होप आपको पता ही होगा कि आपके सामने एक केस होगा और उस केस के बेस पे, ठीक है, आपको कुछ नंबर ऑफ एमसीक्यूज का आंसर देना पड़ेगा। तो आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जो पहला केस सिनेरियो है आपका वो है यहाँ पे टेन मार्क्स का। ठीक इसी तरह से एक और केस स्टडी क्वेश्चन आपको मिलेगा यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप, ये आपका question number two, okay, M limited. And इसके बाद यहाँ पे इसके एमसीक्यूज और ये भी कुल मिला के हो जाएंगे आपके टेन मार्क्स के, यानी कि दो केस सिनेरियो क्वेश्चंस हैं, फाइव मार्क्स फाइव मार्क्स, यानी कि twenty marks each, okay. And उसके बाद ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन आपका एमसीक्यू है। एंड फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर फाइव सिक्स सेवन ये भी आपके एमसीक्यूज हैं। तो कुल मिला के जो आपका पार्ट वन है उसमें दो केस सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस हैं ट्वेंटी मार्क्स के, और जो बाकी के पांच सिंगल एमसीक्यूज हैं वो आपके टू टू मार्क्स ईच हैं, यानी कि टेन मार्क्स के। तो इस तरह से कुल मिला के तीस मार्क्स के आपके एमसीक्यूज यहाँ पे हो जाते हैं केस वन में, पार्ट वन में। उसके बाद आते हैं पार्ट टू में। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि पार्ट टू जो है आपका वो है आपका डिस्क्रिप्टिव, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस, और ये रहेगा आपका सत्तर मार्क्स का। तो इसके अंदर attempt any four questions out of the remaining five question. तो जो बचे हुए पांच क्वेश्चंस हैं, ओके, यहाँ से क्वेश्चन नंबर वन, यानी कि इसमें पांच क्वेश्चंस होंगे डिस्क्रिप्टिव के अंदर, इसमें से आपको कोई भी एनी फोर आप चार क्वेश्चन यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं।
और ध्यान रखिए ये कॉस्टिंग का है और इसके अंदर थ्योरी भी है। कुछ बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि सर जो कॉस्टिंग का पेपर है क्या उसमें थ्योरी आएगी? जी हाँ, इसमें अगर आप लास्ट में जाके देखेंगे तो थ्योरी का क्वेश्चन भी डाला गया है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है आपका, explain the treatment of over, okay, ये सब आपका थ्योरी क्वेश्चन। तो थ्योरी भी है, प्रैक्टिकल भी है और एमसीक्यूज तो थर्टी मार्क्स का है ही है। तो यही सेम पैटर्न आप बाकी के पेपर्स में भी यहाँ पे एक्सपेक्ट बिल्कुल कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये एक्सपेक्टेड पेपर पैटर्न है, बट हाँ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट मेजर मेजर आपका यही रहने वाला है। एंड आई होप कि पेपर पैटर्न समझ में आ चुका होगा और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चली रही होगी। और उसी के लिए हमने ऑलरेडी अपने सीए इंटर के चैनल पे जो मैराथन्स है, चाहे वो कॉस्टिंग का मैराथन हो, ओके, लॉ मैराथन है, इनकम टैक्स मैराथन है, वो आपके लिए अपलोड कर दिया है। जाइए उसे देखिए और अपने रिवीजन को और बेहतर करिए। इसके अलावा जो हमारी परफेक्ट रिविजन बुक है, okay, which is one of the best book for revising, खासकर वो जो डेढ़ दिन का समय होता है, गैप्स होता है एग्जाम में, उसके लिए आप उसे भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से एक्सेस कर सकते हैं। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, जो आपका पहला पेपर है एडवांस अकाउंटिंग 29 अप्रैल को उसका लाइव मैराथन होने वाला इसी यूट्यूब चैनल पे, उसे जरूर अटेंड करिए और अपने रिवीजन को बेहतर करिए। सो आई होप आज की वीडियो में जो हमने पेपर पैटर्न यहाँ डिस्कस किया है कॉस्टिंग को बेस लेते हुए, वो आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। Thank you very much and all the very best.